Hello friends, इस वीडियो में आप सभी को लर्निंग लाइसेंस इशू हो जाने के बाद Driving Licence किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं उसी का complete process step by step बताने वाला हूं। आप वीडियो देख के खुद से अपना जो है Driving Licence Apply कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स अगर आपको कोई भी डाउट होता है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपको इसमें दो डॉक्यूमेंट अपलोड करने होते हैं। पहला आपको प्रेजेंट एड्रेस प्रूफ में आप अपना आधार कार्ड देख सकते हैं। दूसरा आपका जो लर्निंग लाइसेंस इशू हुआ है उसको आपको जो है वहाँ पे अपलोड करना आता है। इन दोनों डॉक्यूमेंट की जो साइज होती है वो तीन सौ के बी तक आप जो है अपलोड कर सकते हैं।
क्रोम में सर्च करना होगा परिवहन, फर्स्ट इंटरफेस आएगा परिवहन सेवा का, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। Then drivers learner licence more के ऑप्शन पे आपको फिर से क्लिक करना होगा। अब यहाँ से फ्रेंड्स आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना होगा। यहाँ से आप क्लिक करेंगे, जो भी आपका स्टेट होगा उसे आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। देन अगर कोई भी पॉपअप स्क्रीन पे शो होता है तो आपको उसको स्किप कर देना होगा। अब यहाँ पे दूसरा ऑप्शन होता है अप्लाई फॉर Driving Licence, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे बताया जाता है आपका फॉर्म सात स्टेप में कंप्लीट होगा, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे आपको अपना लर्निंग लाइसेंस नंबर जो इशू हुआ है यहाँ पे इंटर करेंगे। Date of birth, learning licence का फॉर्मेट नीचे दिया हुआ उसी फॉर्मेट में इंटर करके सबमिट करेंगे तो आपकी डिटेल्स ओपन हो जाती है। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना होगा, यहाँ भी आप कोई भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन होगा, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। देन उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना होगा। देन एड्रेस शो होगा, आपको ओके पे क्लिक कर देना होगा। देन दोबारा फिर से आपको ओके पे क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे कंग्रेचुलेशन का पॉपअप आएगा, ओके करेंगे तो स्लिप यहाँ पे आपकी जनरेट हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो है एड्रेस शो हो जाएगा, आरटीओ शो हो जाएगा, इधर ही आपका एप्लीकेशन नंबर शो हो जाएगा। प्रिंट टेक्नोलॉजी पे क्लिक करके सब प्रिंट निकाल सकते हैं, अदरवाइज आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। देन उसके बाद यहाँ पे आप अब आ जाएंगे आप दूसरे पेज पे, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ आप देखते हैं फर्स्ट स्टेप कंप्लीट है। दूसरा स्टेप है अपलोड डॉक्यूमेंट का। अब आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। देन उसके बाद यहाँ पे आपकी डिटेल्स होती है, आपको सबमिट पे क्लिक कर देना होगा। देन दोबारा फिर से आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना होगा। अब यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करके अपना डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेना होगा। जैसे कि यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे एड्रेस प्रूफ, उसके बाद यहाँ पे आपको प्रूफ में जो भी प्रूफ देना चाहते हैं प्रेजेंट एड्रेस के लिए यहाँ पे अभी आप लगा दीजिए आधार कार्ड, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा, चूज फाइल पे आपको डायरेक्ट क्लिक कर देना होगा। यहाँ से आपको अपनी फाइल सेलेक्ट कर लेनी होगी जहाँ भी फाइल होगी। उसके बाद अपलोड पे आपको क्लिक कर देना होगा। एकदम स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहा हूँ। देन उसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना होगा। फर्स्ट ऑफ आपको डॉक्यूमेंट यहीं से अपलोड हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आप नीचे फिर से स्क्रॉल करेंगे तब आप आ जाएंगे दूसरे डॉक्यूमेंट पे। यहाँ पे आप देखते हैं लर्नर लाइसेंस। अब उसी तरीके से आप यहाँ पे प्रूफ में फिर से लर्नर लाइसेंस सेलेक्ट कर दीजिए। देन आपको नीचे फिर से आपको जो है वहाँ पे चूज फाइल का ऑप्शन होगा, यहाँ पे आप सेलेक्ट करके उसी तरीके से फिर से फाइल अपलोड कर देंगे। All document are uploaded successful का पॉपअप शो हो जाएगा, आप इधर स्क्रॉल करके देख सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होगा।
नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे सबमिट दोबारा फिर से करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे फिर से ओके करेंगे। अब यहाँ पे आप फिर से नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखते हैं तीसरे स्टेप में आप आ चुके हैं। उसके पहले आप पेमेंट करने के पहले यहाँ पे आप जो है अवेलेबिलिटी चेक कर सकते हैं स्लॉट की, यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे सबसे नीचे स्क्रॉल कर देना होगा तो आप देखते हैं कि यहाँ पे सीट अभी खाली है। तो इस तरीके से जो है आप इसको चेक कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली अब यहाँ से बैक कर लेना होगा, यहाँ से कट कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे, प्रोसीड कर देंगे। उसके बाद आप आ जाएंगे पेमेंट मोड पे, यहाँ पे आप डिटेक्ट कर सकते हैं, अपना पेमेंट पूरा देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको पेमेंट इतना करना होगा सात सौ का, यहाँ पे टोटल फीस देख भी सकते हैं। अब यहाँ पे आपको गेटवे सेलेक्ट कर लेना होगा, कोई भी बैंक में आपका अकाउंट होगा यहाँ से सेलेक्ट करेंगे वही गेटवे होगा। उसके बाद आपको इस प्रोसीड पे नाउ पे क्लिक कर देना होगा, डिटेल्स आएगी। यहाँ पे आपको फिर से एक कंसर्न एक्सेप्ट करके प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक कर देना होगा। पेमेंट मोड, जो भी पेमेंट मोड आप चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपका एस बी आई नहीं है तो अदर डेबिट कार्ड सेलेक्ट करके डेबिट कार्ड भी पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट हो जाने के बाद जैसे अगर पेमेंट आपका नहीं हुआ, फेल हो चुका है, तो वेरीफाई पेमेंट स्टेटस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आपको यहाँ पे देखें वेरीफाई पेमेंट स्टेटस यहाँ पे आपको क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो पॉपअप्स हो रहा है इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद फिर से आप जो है उसी पेज पे आएंगे। अगर फेल हो जाता है तो आपको रीट्राई अगेन कर देना होगा, ट्राई अगेन पे क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद आप देखते हैं कि यहाँ से फिर से उसी पेज पे आप आ जाएंगे। अब आपको फिर से गेटवे सेलेक्ट कर लेना होगा, फिर से उसके बाद आपको पे नाउ पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ से कंसेंट एक्सेप्ट करना होगा, फिर से प्रोसीड करना होगा। अब यहाँ पे आप देखते हैं कि आप पेमेंट मोड पे फिर से उसी तरीके से आ जाएंगे। अब आपको फिर से जैसे कि अदर डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर रहे हैं, एस बी आई का नहीं है तो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, कंफर्म करेंगे डिटेल डाल के, उसके बाद फिर से कंफर्म करेंगे। अब यहाँ पे आपको अपना डेबिट कार्ड डालना होगा, एक्सपायरी, उसके बाद card holder name, C V V, captcha, उसके बाद यहाँ पे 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 आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे ओ टी पी आएगा, आपको ओ टी पी यहाँ पे इंटर कर देना होगा। ओ टी पी डालने के बाद आपको सबमिट ओ टी पी पे क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पे आपको वेट करना होगा, ना तो आपको बैक करना है ना तो कट करना है। वेट कीजिएगा, ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट कर देगा आपको दूसरे पेज पे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पेज हो चुका कंप्लीट। अब यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे print for receipt, click here print receipt, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे आप साइड में एक बिंदी शो होगी, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। देन यहाँ पे क्लिक करेंगे, कैप्चा डालेंगे, उसके बाद प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करके प्रिंट कर लीजिए। उसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होगा प्रिंट करने के बाद। अब यहाँ पे अगर आपका डेट ऑफ बर्थ नल है तो डेट ऑफ बर्थ डाल के सबमिट करेंगे। उसके बाद स्लॉट के लिए आप प्रोसीड करेंगे। अब यहाँ पे आपका लर्नर लाइसेंस नंबर, जैसे कि अदरवाइज आप एप्लीकेशन नंबर भी चूज कर सकते हैं, तभी हम एप्लीकेशन नंबर पे सेलेक्ट कर देते हैं। एप्लीकेशन नंबर डी ओ बी आ जाएगा, कैप्चा डाल के आप सबमिट करेंगे तो यहाँ पे डिटेल्स आपकी शो हो जाएगी। यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना होगा मोटर व्हीकल, जैसे यहाँ सिर्फ टू व्हीलर है। उसके बाद प्रोसीड फॉर बुक पे क्लिक करेंगे, ग्रीन एबिलिटी शो हो जाएगी स्लॉट के हिसाब से, अपने हिसाब से यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से जो है टाइमिंग सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद जैसे कि हम चेंज कर दिए डेट दोबारा फिर से, क्योंकि इसमें स्लॉट अवेलेबल कम थी। उसके बाद यहाँ पे डेट टाइम यहाँ से हम सेलेक्ट कर देते हैं, जो भी अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे बुक स्लॉट पे क्लिक कर दीजिए, मैसेज आ जाएगा आपके नंबर पे, मैसेज यहाँ पे इंटर करके ओ टी पी सबमिट करेंगे।
देन नीचे स्क्रॉल करके आपको कंफर्म टू स्लॉट बुक पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ से आपकी स्लॉट बुकिंग हो जाती है। नीचे स्क्रॉल करके आपको इसको प्रिंट कर लेना होगा।